तो हेलो बच्चों, सबसे पहले तो उन सारे स्टूडेंट को बधाई जिनको सेकेंड राउंड में कॉलेज मिला है या अपग्रेड हुए हैं। अपग्रेड होने वाले का मतलब होता है जो कॉलेज आपको मिला उसे थोड़े से ऊपर आप आ गए, बेटर कॉलेज में आपके हिसाब से आप आ गए। जिनको मिल गया उनके लिए भी खुशी की बात, क्योंकि टेंशन तो यार देखो होती ही है अगर कॉलेज नहीं मिला तो। मैं इस बीच बहुत सारे वीडियोस आपको रिकॉर्ड करके दे रहा हूँ, लाइव कम आ पा रहा हूँ। रीजन क्या है कि लाइव रिकॉर्ड करने से पहले थोड़ा रिसर्च करना, आगे जो भी मेरे वीडियोस आएंगे उसमें रिसर्च आपको काफी अच्छा दिखेगा, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दिखेगा। तो राउंड टू के बारे में इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं और ये भी मैं आपको बताने वाला हूं कि बहुत सारी वीडियोस पूरा क्लियर कट बातों के साथ, लाइक किस स्टेट में क्या कितना कट ऑफ गया, हर कॉलेज का कट ऑफ क्या है, हर कैटेगरी का कट ऑफ क्या है, आगे क्या एक्सपेक्टेशन है, इन सब का वीडियो आने वाला है। इस वीडियो में सेकेंड राउंड का कट ऑफ क्या गया है। तो मेरी सबसे जैसे रिक्वेस्ट करता हूं हाथ जोड़ के कि अगर चैनल अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो भी लाइक करिएगा, शेयर भी जरूर करिएगा, अपने कमेंट भी लिखिएगा। इतने सारे मेरे एक्सपेक्टेशन है। अब देखो जिस बार इस बार का जो कट ऑफ आया है वो वही आया है जो लगभग हम बात कर रहे थे। अब जब कई बार लोगों को थोड़ा बुरा भी लगता है, लोग कह देते हैं कि चेंज कर रहे हैं, एक दो कमेंट आए थे ऐसे नहीं, कम से कम हजारों कमेंट तो पॉजिटिव आए थे, बट एक दो ऐसे आए तो अब एक दो की भी आदत नहीं है ना यार, तो भी बुरा लग जाता है। तो एनीवे ये एकदम एक्सपेक्टेशन से आया है, एक्सपेक्टेशन के हिसाब से आया है। अनरिजर्व में लगभग लगभग देखा जाए तो उन्नीस हजार पहले था, इस बार बाईस हजार के आसपास आ गया है। एग्जैक्टली मैं बताने वाला हूं। ईडब्ल्यूएस काफी नीचे जा रहा है, twenty four thousand four thirty तो सेकेंड राउंड में ही आ गया। हमने क्या बोल रखा है, हमने पच्चीस हजार पांच सौ से के आसपास बोल रखा है जनरल, और एक्सट्रीम केसेस में सत्ताईस अट्ठाईस सत्ताईस हजार तक भी, ऐसा एक वीडियो जो बनाया था एक्सट्रीम केस वाला। तो extreme case is you know always in a most favourable condition. अगर आप थोड़ा बहुत साइंस को अप्लाई करते हैं तो extreme cases means most favourable condition. तो यहां पे इतने पे जा सकता है और जितना जा सकता है लगभग वही जाएगा। तो इस रैंक के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पहले राउंड वन एक बार एट ए ग्लांस देख लेते हैं। राउंड वन AIQ 2023 का कट ऑफ था, अनरिजर्व ऑल इंडिया रैंकिंग 19396 पे मिला, स्कोर था सिक्स सिक्स एटीन, छह सौ अट्ठारह पे पहले राउंड में बंद हो गया जनरल का, मतलब अनरिजर्व का। ईडब्ल्यूएस गया twenty one thousand five ninety one जो काफी नीचे था, और वो क्लोज हुआ सिक्स वन नाइन पे।
ओबीसी 19,977 लगभग 20,000, 617 नंबर पे। एससी कैटेगरी 1,13,000 पे, one lakh thirteen and it was of 509। ST category 1,41,071 and it was of 469। ST category में मैं थोड़ा फेल हुआ हूं। मेरा मानना था कि इस बार ये 160 तक जा सकता है, वो काफी कम गया। यहां पे मैं थोड़ा सा मेरे को बुरा लग रहा है। रेस्ट बिल्कुल सही है। अब ये उनके कट ऑफ है जिन्होंने कोई ना कोई कॉलेज भरा था। अब आपने 100 चॉइस भरे होंगे तो नहीं मिले होंगे। Even if you are, you if you have marks 630-40, ये फर्स्ट राउंड की है तो मैं फर्स्ट राउंड की बता रहा हूं। अब मैं सेकंड राउंड पे आ रहा हूं जो अभी कल डिक्लेयर हुआ रात में प्रोविजनल रिजल्ट। सेकंड राउंड की हम बात करने वाले हैं। सेकंड राउंड में अनरिजर्व गया है 22,104, 22,104, मार्क्स था 612, यानी इतनी रैंक तक के बच्चे को कोई ना कोई कॉलेज मिला अगर उन्होंने सारे चॉइस भर दिए। अब सारे चॉइस नहीं भरोगे तो कैसे मिलेगा यार। ईडब्ल्यूएस में 24,430 गया है, 608 नंबर जो हम बोल रहे थे सेकंड राउंड में ही मिल गया यार। थर्ड और स्ट्रे में बहुत नीचे जाने वाला है। ओबीसी 22,456 मिल गया 612 पे, काफी नीचे जाने वाला है। एससी कैटेगरी 1,16,887 पे मिल गया है, ये काफी देखो नीचे चला गया 419। एसटी कैटेगरी ऊपर चला गया 1,45,254, 465 पे, ये 4 नंबर गिरा। एससी कैटेगरी कितने नंबर गिरा, 17 मार्क्स गिरा। ओबीसी गिरा 5 मार्क्स, ईडब्ल्यूएस गिरा 5 मार्क्स, अनरिजर्व गिरा 6 मार्क्स। तो ये ड्रॉप आया मतलब। अब आगे देखो यार 25,500 तक तो सेफ मान के चलो अपने आप को, आएगा third round, stray vacancy round, ये ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस और नीचे जाएगा 25,000 से ऊपर तो अगली बार ही चला जाएगा। तो जो मैं एक्सट्रीम केसेस तीनों को बताया था ना पिछले वीडियोस में, वो ईडब्ल्यूएस में तो अचीव करता हुआ दिख रहा है मुझे। ओबीसी, एससी, अनरिजर्व में शायद एक्सट्रीम केसेस ना अचीव करता हुआ दिखे। तो अभी बहुत ज्यादा प्रेडिक्शन नहीं करूंगा, आप खुद समझदार हो। अब पूरा डेटा एनालिसिस जब करूंगा तो आपको अपने आप पता चलेगा क्या-क्या चांसेस बनते हैं पिछले साल से और इस साल के कंपेयर में। ये दोनों मैं वीडियो लेके आऊंगा, last year versus this year, कितने लोग अपग्रेड कर सकते हैं, कितने लोग अपग्रेड नहीं कर सकते हैं, कितने लोग ऐसे हैं जो, आ, थर्ड राउंड में अपग्रेड कर ही नहीं सकते, उसका भी वीडियो लाने वाला हूं। तो वेट करिए, आज से लेके संडे तक में सारे ये वीडियोस आपके सामने होंगे। And I hope you will get the complete insight, you will get the complete procedure. आज जब फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, हो सकता है वीडियो तक जाने जाने आ जाए, जा, वीडियो जब तक रिलीज हो तब तक आ जाए, तो आप लोग प्रोविजनल लेटर डाउनलोड करके प्रोसेस स्टार्ट कर देना। जिनको पहली बार मिला उनको अपग्रेडेशन नहीं पता है तो उनके लिए बताऊंगा मैं। हालांकि लॉगिन करके ही और कॉलेज में एडमिशन लेते टाइम जो प्रॉस्पेक्टस में लिखा गया है वो पढ़ लीजिएगा, वहां से आपको आइडिया लग जाएगा। So all the very best for those जिनको नहीं मिला।
कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर those जिनको मिला, और अगले साल जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। मेरा एक टेस्ट सीरीज आया है, उसको जरूर ट्राई करिएगा अगर आपको अगले साल की तैयारी करनी है। Thank you very much, bye bye, take care.